हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पीएस क्लासेस पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे जिन छात्रों ने 12th class chemistry के प्रैक्टिकल के संबंध में विद्युत रासायनिक सेल टॉपिक तैयार किया है और इसका डायग्राम अपने चार्ट पेपर पर बनाया है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम आप लोगों को बताएंगे कि इस टॉपिक से एग्जामिनर द्वारा वाइवा में आप लोगों से कौन-कौन से सवाल पूछे जा सकते हैं और उन सवालों का आप लोगों को क्या जवाब देना होगा ताकि आपका वाइवा बच्चों सबसे अच्छा हो। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं वीडियो लेक्चर को, समझते हैं पूरी बात को। तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इस टॉपिक से एग्जामिनर द्वारा वाइवा में आप लोगों से जितने संभव सवाल पूछे जा सकते हैं, समय बचाने के लिए बच्चों उन सवालों को मैंने ऑलरेडी स्क्रीन पर लिख रखा है, ठीक है। अब मैं बारी बारी बच्चों इन सवालों को पढ़ूंगा और इन सवालों को जो जवाब है वो भी बच्चों मैं आपको हाथ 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 बताता हुआ चलूँगा। और आपको बेटर समझाने के लिए बच्चों मैंने एक विद्युत रासायनिक सेल का भी यहाँ पे डायग्राम बना करके रखा है, ठीक है। अच्छा, एक बात बच्चों मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं, क्योंकि जो सेल होते हैं ना वो मुख्य दो प्रकार के होते हैं। सेल मुख्य दो प्रकार के होते हैं, एक होता है बच्चों विद्युत अपघटनी सेल, होता है विद्युत अपघटनी सेल होता है, और दूसरा होता है बच्चों विद्युत रासायनिक सेल होता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब विद्युत रासायनिक सेल जो होता है बच्चों, इसके भी प्रकार होते हैं, जैसे गैल्वेनिक सेल होता है, वोल्टेज सेल होता है, या फिर denial cell होता है, ठीक है। तो ये सब क्या होते हैं बच्चे, सब ये विद्युत रासायनिक सेल ही होते हैं और इसी का इसी का बायो, इसी के बारे में आज हम बच्चों सीखेंगे वाइवा के बारे में, ठीक है। तो देखिए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले देखिए बच्चों, मैं थोड़ा इसके डायग्राम के बाद डायग्राम को आपको अच्छे से क्लियर कर देता हूं ताकि आपको जो क्वेश्चन का जो आंसर है आपको आपको और अच्छे से समझ में आए, ठीक है। तो देखिए बच्चों, जब हम इस सेल को बनाते हैं, यानी विद्युत रासायनिक सेल को जब बनाते हैं, तो हमें दो बर्तन लेने होते हैं। एक बर्तन बच्चों ये है और दूसरा बर्तन बच्चों ये है, ठीक है। अच्छा, अब ये जो बर्तन आप देख पा रहे होंगे, ये वाला बर्तन, ठीक है, इसमें बच्चों हम जिंक सल्फेट का विलयन लेते हैं, जिंक सल्फेट का इसके अंदर विलयन लेते हैं, और दू, जो दूसरा बर्तन होता है बच्चों हम इसके अंदर कॉपर सल्फेट का विलयन लेते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है। अच्छा देखिए, जिस बर्तन में हम बच्चों जिंक सल्फेट का विलयन लेते हैं, ठीक है, जो आपको बाईं तरफ दिख रहा होगा, ठीक है, इसमें बच्चों हम जिंक की रोड डालते हैं, इसके अंदर हम जिंक की एक रोड डालते हैं जिसको बच्चों हम जिंक इलेक्ट्रोड कहते हैं, ठीक है। और जिस बर्तन में बच्चों हम क्या लेते हैं, कॉपर सल्फेट का विलयन लेते हैं, यानी सी ओ एच फोर का विलयन लेते हैं, उसमें बच्चों हम कॉपर की एक रोड डालते हैं जिसको हम बच्चों कॉपर इलेक्ट्रोड कहते हैं। समझ में आप लोग को मेरी बात, ठीक है। अच्छा, अब दोनों इन रोडों का संबंध, दोनों इलेक्ट्रोडों का संबंध एक तार के माध्यम से यहाँ पे एक गैल्वेनोमीटर लगा रहता है जिसकी सहायता से धारा को मापा जाता है, ठीक है। जब इस सेल के अंदर रेडॉक्स रिएक्शन होती है, ठीक है, रेडॉक्स रिएक्शन ऐसी रेडॉक्स रिएक्शन बच्चों वह रिएक्शन होती है जिसमें ऑक्सीकरण और अपचयन यानी ऑक्सीडेशन और रिडक्शन क्या होता है, साथ साथ होता है, ठीक है। तो जब सेल के अंदर बच्चों रेडॉक्स रिएक्शन होती है, ठीक है, तो यहाँ से विद्युत धारा प्रवाह होती है और इसको बच्चों गैल्वेनोमीटर की सहायता से मापा जाता है धारा को, ठीक है।
अच्छा, अब देखिए बच्चों, मैं अब इसके जो क्वेश्चन है जो आप लोगों से इस टॉपिक से आपसे पूछे जाएंगे वो मैं आपको बताता चलता हूँ, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले बच्चों यही पूछा जाएगा गैल्वेनो सेल, ठीक है, गैल्वेनी सेल का मुख्य काम क्या है, ठीक है। यहाँ पे आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ये जो आपने सेल बनाया है कि ये विद्युत रासायनिक सेल है कि विद्युत अपघटनी सेल है, तो मैं आपको बता दूं कि ये एक विद्युत रासायनिक सेल है, ठीक है। अच्छा, ठीक है, तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि गैल्वेनी सेल का मुख्य काम क्या होता है, या आपसे ये पूछा जा सकता है कि विद्युत रासायनिक सेल का मुख्य काम क्या होता है। तो बच्चों इसका जो जवाब है वो एक ही है, vidyut rasaynic cell बच्चों एक ऐसा सेल होता है जो रासायनिक ऊर्जा को यानी केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी यानी विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो क्या आपको बताना है, देखिए आपसे पूछा जाए कि गैल्वेनो सेल का मुख्य काम क्या होता है या विद्युत रासायनिक सेल का मुख्य काम क्या होता है, तो आपको बताना होगा कि इसका मुख्य काम होता है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करना। यानी ये जो आप जो बर्तन देख पा रहे हैं इसके अंदर केमिकल भरे हुए हैं, क्योंकि ये Z S N Z N S O four है, जिंक सल्फेट का विलयन है और ये कोबाल्ट सल्फेट का विलयन है, समझ में आ रहा है। तो इसके अंदर है बच्चों केमिकल एनर्जी यानी रासायनिक ऊर्जा, और इस रासायनिक ऊर्जा को चेंज का ये जो सेल है काय में परिवर्तित करता है, ये विद्युत ऊर्जा के रूप में परिवर्तित करता है, यानी करंट की फॉर्म में हमें विद्युत ऊर्जा प्राप्त होती है, ठीक है। तो आपसे पूछा जाए कि गैल्वेनिक सेल का मुख्य काम क्या है, तो गैल्वेनिक सेल का मुख्य काम होता है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करना। समझ में आ रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आप देखते हैं, आपसे यही पूछा जाएगा कि रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होती है, क्योंकि बच्चे इस सेल के अंदर होती है रेडॉक्स अभिक्रिया। रेडॉक्स अभिक्रिया बच्चों वो अभिक्रिया होती है जिसके अंदर, जिस अभिक्रिया में ऑक्सीकरण और अपचयन साथ साथ होता है, उस अभिक्रिया को रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। एक बार फिर समझा रहा हूँ, आपसे पूछा जाए कि रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होती है तो आपको बताना होगा वह अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण तथा अपचयन साथ साथ होता है रेडॉक्स अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है। समझ में आ रहा है। अच्छा, आगे आपसे पूछा जाए नंबर तीन पर देखो क्वेश्चन है, ऑक्सीकरण तथा अपचयन क्या होता है। जैसे कि आप बोलेंगे कि वह अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण और अपचयन साथ साथ होता है तो क्या कहलाती है, वो रेडॉक्स अभिक्रिया कहलाती है। और यहीं आपसे पूछा जा सकता है कि ऑक्सीकरण क्या होता है, तो आप क्या बताएंगे। देखिए ऑक्सीकरण का मतलब क्या होता है, देखिए पहले मैं ऑक्सीकरण के बारे में बता रहा हूँ, फिर इसके बाद मैं आपको अपचयन के बारे में बताऊंगा। देखिए ऑक्सीजन का, ऑक्सीकरण का मतलब बच्चों होता है किसी भी एटम से इलेक्ट्रॉन का निकलना, किसी भी एटम से इलेक्ट्रॉन का निकलना। देखिए यहाँ पे जो जिंक आप देख पा रहे होंगे, जो जिंक है जेड एन, ठीक है, तो जेड एन का होता है बच्चों ऑक्सीकरण, ठीक है, और जेड एन जो होता है देखो ये सॉलिड फॉर्म में है, ठीक है, और बच्चों ये करता है क्या, देखिए ये अपने अंदर से दो इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है, तो ये जेड एन टू प्लस बनाता है, साथ में दो इलेक्ट्रॉन ये रिलीज करता है, समझ में आ रहा है। तो ये क्या हो रहा है बच्चों, ये जेड एन का क्या हो रहा है बच्चों, ऑक्सीकरण हो रहा है, यानी जेड एन अपने अंदर से क्या लगता है बच्चों, दो इलेक्ट्रॉन को रिलीज करता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ऑक्सीकरण का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना, समझ में आ रहा है आप लोग को मेरी बात, ठीक है। तो इस बात का याद रखें, आपसे पूछे कि ऑक्सीकरण क्या होता है तो आप बताएंगे ऑक्सीकरण का मतलब होता है किसी एटम द्वारा इलेक्ट्रॉन को त्यागना, ठीक है। तो यहाँ जैसे जेड एन क्या होता है बच्चों, अपनी बाह्यतम सेल के दो इलेक्ट्रॉन त्यागता है, ठीक है। अच्छा, आपसे पूछा है कि अपचयन क्या होता है, तो अपचयन बच्चों ये होता है, इलेक्ट्रॉनों, किसी भी एटम द्वारा इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करना। अब ये जो इलेक्ट्रॉन त्यागे गए हैं, ठीक है, इन इलेक्ट्रॉनों को कौन ग्रहण करेगा? ये कॉपर जो देख पा रहे होंगे, ये कॉपर बच्चों इनको ग्रहण करेगा। तो कैसे? जैसे सी यू, ठीक है, सी यू टू प्लस है, ठीक है, विलयन के अंदर, तो अगर बच्चों ये दो इलेक्ट्रॉन अगर ये ग्रहण करेगा तो ये अपने आप को बनाएगा सी यू, और ये कायम आ जाएगा बच्चों, ये सॉलिड फॉर्म में आ जाएगा। क्या आ जाएगा बच्चों? ये ये हो जाएगा बच्चों सॉलिड फॉर्म में, ये देखिए, ठीक है। तो इन्हें दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करे हैं, ठीक है, कौन से इलेक्ट्रॉन ग्रहण करें? जो इन्हें जिंक ने त्यागे थे। तो जिंक का हुआ था यहाँ पे ऑक्सीकरण, और ये इलेक्ट्रॉन किसने लिए? कॉपर ने लिए, तो कॉपर का हुआ बच्चों यहाँ पे अपचयन। समझ में आप लोगों को मेरी बात, ठीक है। और ये ऑक्सीकरण और अपचयन इस सेल में दोनों एक साथ होते हैं, ठीक है। तो जिस अभिक्रिया में ऑक्सीकरण और अपचयन साथ साथ होते हैं तो उसी अभिक्रिया को बच्चों हम क्या बोलते हैं? रेडॉक्स अभिक्रिया बोलते हैं। तो ये मैं आपको यही बता रहा था कि सेल के अंदर क्या होती है बच्चों, एक रेडॉक्स अभिक्रिया होती है जिसमें जिंक का ऑक्सीकरण होता है और कॉपर का अपचयन होता है, ठीक है। तो ऑक्सीकरण का मतलब है इलेक्ट्रॉन को त्यागना, ठीक है, और अपचयन का मतलब है इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करना, ठीक है। तो ये दोनों बात आपको समझ में आ गई होंगी ऑक्सीकरण और अपचयन के बारे में। आगे बात करेंगे ऑक्सीकरण किस इलेक्ट्रोड पर होता है। हाँ, ये आपसे पूछा जाता है कि क्योंकि दो इलेक्ट्रोड हैं, इसके अंदर जिंक इलेक्ट्रोड भी है और बच्चों कॉपर इलेक्ट्रोड भी है। तो आपसे अगर पूछा जाए कि जो ऑक्सीकरण है वो किस इलेक्ट्रोड पर होता है, तो मैं बताता हूँ कि जो आपका जो ऑक्सीकरण है बच्चों वो क्या होता है, जिंक इलेक्ट्रोड पर होता है। किस पर होता है बच्चों? जिंक इलेक्ट्रोड पर, क्योंकि यहाँ पे जिंक ही इलेक्ट्रॉन त्यागता है। तो ये जिंक का हो रहा है बच्चों ऑक्सीकरण। क्या हो रहा है बच्चों? ऑक्सीकरण हो रहा है, ऑक्सीकरण, ठीक है, समझ में आ रहा है। और आपसे अपचयन पूछा जाए तो अपचयन का होता है बच्चों, अपचयन होता है आपका बच्चों कैथोड, सॉरी कॉपर पर, ठीक है, जिसे हम बच्चों कैथोड बोलते हैं। ये हो रहा है बच्चों अपचयन, अप अपचयन, अपचयन, ठीक है। तो आपसे अगर पूछा जाए कि ऑक्सीकरण किस इलेक्ट्रोड पर होता है, तो जो ऑक्सीकरण होता है बच्चों वो क्या होता है बच्चों, जिंक इलेक्ट्रोड पर होता है, ठीक है। और जो आपसे अगर पूछा जाए कि अपचयन किस इलेक्ट्रोड पर होता है, आपसे यही पूछा जाता है अपचयन किस इलेक्ट्रोड पर होता है, तो अपचयन होता है बच्चों कॉपर इलेक्ट्रोड पर। किस पर होता है बच्चों? कॉपर इलेक्ट्रोड पर हो रहा है, यानी जिंक पर हो रहा है बच्चों आपका ऑक्सीकरण और कॉपर इलेक्ट्रोड पर हो रहा है बच्चों आपका ऑक्सीकरण, सॉरी अपचयन, ठीक है, समझ में आ रहा? तो अच्छा, आगे देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या देखिए, अगला क्वेश्चन है बच्चों सेल कितने प्रकार के होते हैं। देखिए आपसे यही पूछा जाता है कि जो सेल होते हैं बच्चों दो प्रकार के होते हैं। इसका जवाब मैंने बच्चों आपको शुरू में बता दिया था, सेल मुख्य दो प्रकार के होते हैं। एक होते हैं विद्युत अपघटनी सेल, विद्युत अपघटनी सेल, ठीक है, और एक होता है बच्चों vidyut rasaynic cell, जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो विद्युत अपघटनी सेल क्या होते हैं बच्चों? विद्युत अपघटनी सेल बच्चों वे सेल होते हैं, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि विद्युत अपघटनी सेल क्या होते हैं तो आपको बताओगे, तो आपको बताना है कि विद्युत अपघटनी सेल वे सेल, वे सेल होते हैं जो विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। कौन? विद्युत अपघटनी सेल। और जो vidyut rasaynic cell होते हैं ये रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं, यानी एक दूसरे को बिल्कुल उल्टे होते हैं। समझ में आ रहा है आप लोगों को मेरी बात? तो आपसे पूछा जाए कि सेल कितने प्रकार के होते हैं, तो सेल मुख्य दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। नंबर एक vidyut rasaynic cell जो आप स्क्रीन पर बनाए हुए हैं, एक होता है विद्युत अपघटनी सेल, ठीक है। तो दोनों आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा आगे देखिए, आगे है गैल्वेनी सेल किस प्रकार का सेल है, गैल्वेनी सेल किस प्रकार का सेल है। तो गैल्वेनी सेल क्या बच्चों, ये एक विद्युत रासायनिक सेल है। जो आप देख पा रहे होंगे ये कौन सा सेल है, ये बच्चों ये है एक विद्युत, यानी जो आप देख पा रहे होंगे ये कौन सा है, ये विद्युत रासायनिक सेल है, विद्युत रासायनिक सेल। ये मैं आपको कई बार अभी मैं वीडियो में बता भी चुका हूँ, रासायनिक सेल। तो गैल्वेनिक सेल जो होता है या वोल्टी सेल जो होता है या डेनियल सेल जो होता है, ये सब क्या होते हैं, ये विद्युत रासायनिक सेल होते हैं जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं, ठीक है। अच्छा, आगे आपसे पूछा जाए बच्चों लवण सेतु का क्या कार्य है। ये जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे ये, ये जो यू आकार की नकल नली देख पा रहे हैं, यू आकार की नली, ठीक है, इसको बोलते हैं बच्चों लवण सेतु। इसका क्या काम है, ठीक है, और आपसे यही पूछा जा सकता है कि इसके अंदर किस पदार्थ का विलयन भरा होता है। तो इस पदार्थ इसके अंदर बच्चों होता है विलयन केसीएल का विलयन, केसीएल पोटेशियम क्लोराइड का इसके अंदर विलयन भरा होता है। किसके अंदर, इस यू आकार की नली के अंदर, जिसे बच्चों हम लवण सेतु कहते हैं, ठीक है। अब आपसे पूछा जाए कि लवण सेतु का क्या काम है, लवण सेतु का क्या काम, देखो लवण सेतु के माध्यम से ये सेल पूरा हो रहा है। देखो अगर यहाँ से मान लीजिए, देखिए मान लीजिए यहाँ से इलेक्ट्रॉन चल रहे हैं, यहाँ इलेक्ट्रॉन जाएंगे, इधर से ही करंट आएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ से यहाँ तक इलेक्ट्रॉन और करंट चल सकते हैं, लेकिन बीच में सर्किट क्या हो जाएगा, अधूरा हो जाएगा। लेकिन इस लवण सेतु के आने से ही ये सेल क्या हो रहा, पूरा हो रहा है। यानी अगर लवण सेतु अगर ये ना होता तो इसके अंदर विद्युत धारा प्रवाह नहीं होता। इसी के आने से क्या हुआ, ये सर्किट बच्चों पूरा हुआ है। समझ में आ रहा आप लोगों को मेरी बात? तो आपसे ये पूछा जाएगा कि लवण सेतु का क्या कार्य है। तो लवण सेतु के बच्चे यहाँ पर दो कार्य हैं, लवण सेतु के यहाँ दो कार्य हैं। पहला कार्य है इस परिपथ को पूरा करना, इस परिपथ को पूरा करके विद्युत धारा के प्रवाह को बनाए रखना। पहला कार्य बता रहा हूँ, फिर सुने, इस परिपथ को पूर्ण करके, ठीक है, विद्युत धारा के प्रवाह को बनाए रखना, ठीक है। और दूसरा कार्य होता है बच्चों विद्युत उदासीनता को बनाए रखना, विद्युत उदासीनता को बनाए रखना। अगर ऐसे याद ना रहे तो भाई वीडियो को पॉज करके इन दोनों बातों को लिख लें। ये, ये चीज़ आपसे जरूर पूछी जाएगी कि लवण सेतु का काम क्या है, ठीक है। तो लवण सेतु का मैंने दो काम बता दिए, उम्मीद करता हूँ दोनों आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है बच्चों, अगला क्वेश्चन है विद्युत रासायनिक सेल तथा विद्युत अपघटनी सेल में क्या अंतर होता है। देखिए आपसे ये भी पूछा जाता है, ये मैं आपको थोड़ी देर पहले बता ही चुका हूँ इसका जवाब। तो विद्युत रासायनिक सेल यानी ये वाले सेल बच्चों, ये वो सेल होते हैं जो विद्युत रासायनिक ऊर्जा को, जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं, ठीक है। और विद्युत अपघटनी सेल बच्चों वो सेल होते हैं जो विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं, एक दूसरे को उल्टे होते हैं। समझ में आ रहा है? अच्छा अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या देखिए, अगला सेल है, अगला क्वेश्चन है बच्चों, इस सेल में कैथोड तथा एनोड कैसे ध्रुव होते हैं। देखिए यहाँ पे समझिए, इन ध्रुवों की बात हुई है एनोड की और कैथोड की। तो विद्युत रासायनिक सेल में बच्चों जो आपका एनोड होता है ये ऋण ध्रुव होता है, एनोड जो होता है बच्चों ऋण ध्रुव होता है, और जो कैथोड होता है बच्चों ये धन ध्रुव होता है। समझ में आ रहा है? एक बार फिर से समझा रहा हूँ, आपसे पूछा गया है कि इस सेल में कैथोड तथा एनोड कैसे ध्रुव होते हैं। तो बच्चों कैथोड जो होता है बच्चों वो धन ध्रुव होता है, ठीक है, और जो एनोड होता है बच्चों वो ऋण ध्रुव होता है। लेकिन अगर बच्चों हम बात करें विद्युत अपघटनी सेल में, विद्युत अपघटनी सेल में क्या होता है, एनोड क्या होता है बच्चों धन ध्रुव होता है और कैथोड ऋण ध्रुव होता है, यानी इसके बिल्कुल अपोजिट काम करता है वो।
समझ मारा? तो ये भी बात बच्चों आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो बच्चों इस टॉपिक के एग्जामिनर द्वारा वाइवा में पूछे जाने वाले बच्चों वो ज़्यादातर यही सवाल हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ बच्चों सारे सवाल आपको समझ में आए होंगे और सारे सवालों का जवाब मैंने बच्चों अच्छे से देने की कोशिश करी है। और अच्छा आपको जो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक।